हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका स्वागत है आपके YouTube channel can learning point में। आज इस वीडियो में बात करेंगे जो टीचर्स की उनहत्तर हज़ार भर्ती होने वाली है, उसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक। अब हमको सिर्फ बहुत ही कम टाइम बचा है, इसके लिए हमको वही वही टॉपिक पढ़ने हैं जो पेपर में आने हैं। तो देखिए, इस वीडियो में बताया जाएगा कि वो कौन-कौन से टॉपिक हैं जिनको आपको पढ़ना है, उनसे ही क्वेश्चन आएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं हिंदी। तो हिंदी में देखिए तद्भव। तद्भव जो पुराना पेपर था, पिछली बार आया था, उसमें आया था आग। इसके बाद समास आपको पढ़ने हैं। समास में आया था द्विगु समास आया था, तो आपको ये देख लेना है। फिर इसके बाद आया था वाक्यों के लिए एक शब्द, तो उसमें जो एक वाक्य दिया गया था उसमें आपको उसका आंसर था चक्रपाणि। नेक्स्ट टॉपिक है तत्सम। तो कंघा है, कंघा का तत्सम बताना था, कंगती होता है। नेक्स्ट विलोम शब्द का टॉपिक आपको पढ़ना है। तो व्यू का विलोम शब्द पूछा गया था, वो आप भी होता है। नेक्स्ट कारक आपको पढ़ने हैं। राम का घर, ये पूछा गया था, राम का घर, इसमें शायद संबंध कारक है। नेक्स्ट आपको टॉपिक पढ़ना है वाच्य, यानी कि किस प्रकार के वाक्य होते हैं, संदेहवाचक वाक्य। मैंने कहा, ये क्वेश्चन था, मैंने कहा, इसमें संदेहवाचक वाक्य होगा। इसके बाद आपको अलंकार पढ़ना है। अलंकार में आपको मैन उत्प्रेक्षा अलंकार आया था पिछली बार, और भी आप देख लीजिए। इसके बाद अकर्मक और सकर्मक क्रियाएं आपको पढ़नी है। क्वेश्चन आया था वह अपना सिर खुजला रहा है, तो इसमें कौन सी क्रिया है आपको ये बताना था। तो इसमें हो जाएगी आपकी सकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया क्या होती है? जिसमें कर्म की आवश्यकता होती है, या वह क्रिया जिसका फल कर्म पर पड़ता है, सकर्मक क्रिया कहलाती है। नेक्स्ट इसके बाद आपको रस पढ़ना है। वीर रस आया था, वीर रस का स्थायी भाव उत्साह। इसके बाद एक उपसर्ग आए थे, दो क्वेश्चन थे उपसर्ग से, उसमें उत उपसर्ग था और एक में सम उपसर्ग था। तो इन दोनों उपसर्गों के उदाहरण आप लोग देख लीजिए। इसके बाद एक वाक्य आया था, मुझसे उठा नहीं गया, ये भाववाचक वाक्य था। इसके बाद प्रत्यय आया था, एक शब्द में आपको प्रत्यय बताना था, उसमें आवट प्रत्यय था। इसके बाद व्यक्तिवाचक संज्ञा आया था, काला सागर। काला सागर में किस प्रकार की संज्ञा है? तो काला सागर में व्यक्तिवाचक संज्ञा है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था, प्रधानमंत्री में कौन सा समास है? तो इसका आंसर था कर्मधारय समास। तो ये थे कुछ हिंदी के इम्पोर्टेंट टॉपिक, इनको आप रिवाइज कर लीजिए। अब चलते हैं इंग्लिश, ये दस नंबर की आनी है। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो टॉपिक हैं वो यहाँ दिए गए हैं। सबसे पहले आप देख लें कंजक्शन। इसमें एक कंजक्शन आया था, उसमें फिल करना था बट आल्सो कंजक्शन। एक क्वेश्चन आता है सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट से, तो इसको भी आप देख लीजिए। आर्टिकल से आता है, आया था यूनिक, यूनिक के पहले ए एन में से क्या फिल करा जाएगा, तो यूनिक इसका देखो साउंड यूनिक या से शुरू है तो इसमें ए फिल ए भरा जाएगा। इसके बाद टॉपिक आता है मैस्कुलाइन और फेमिनाइन जेंडर। मैस्कुलाइन और फेमिनाइन इनको आप देख लें, इनसे भी एक क्वेश्चन बन जाता है। इसके बाद प्रपोजिशन, प्रपोजिशन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी देख लीजिए, एक क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। एक्टिव पैसिव, यहाँ से एक क्वेश्चन, और सफिक्स परफिक्स। सफिक्स क्या होता है, जो आपने हिंदी में पढ़े हैं प्रत्यय, ये सफिक्स होते हैं, परफिक्स उपसर्ग होते हैं। तो इनको आप देख लें, ये बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक हैं, इनसे आपको कम से कम आठ या नौ क्वेश्चन मिल जाएंगे इंग्लिश के सेक्शन में। इसी के साथ अब बात करते हैं हम संस्कृत। संस्कृत के दस क्वेश्चन आने हैं दस नंबर के, इनमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, इनको आप देखिए। अव्यय, अव्यय जैसे कुत्र, कुत्र का मतलब होता है कहाँ। विभक्तियाँ आपको पढ़नी है, उपसर्ग पढ़ने हैं, जैसे प्रत्येक, प्रत्येकम, प्रत्येकम में क्या होगा, उपसर्ग आपका प्रति होगा। क्वेश्चन इस टाइप के पूछे जाते हैं, जैसे प्रत्येकम में दिख रहा है कि प्रति उपसर्ग दिख नहीं रहा है तो प्रत्येकम में प्रति उपसर्ग होगा। जैसे पठनीय, पठनीय में प्रत्यय, इधर देखिए पठनीय में प्रत्यय क्या होगा? अनियर प्रत्यय होगा। नेक्स्ट समास, समास टॉपिक आपको पढ़ना है। पंचग्रामम, पंचग्रामम में आपका द्विग समास होगा। नेक्स्ट संधि, संधि आपको संस्कृत में देखनी है, इनके सूत्र भी देख लेना है, इनको थोड़ा रिवाइज कर लीजिए। बहुवचन, संस्कृत के बहुवचन से एक क्वेश्चन आएगा, एक वचन बहुवचन से, जैसे बालिका लिखा है ये बहुवचन होगा और बालिका जिसपे विसर्ग नहीं है ये एक वचन होगा। अब चलिए बात करते हैं साइंस की। साइंस में देखिए कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट बन रहे हैं, वो इस प्रकार हैं। औसत चाल, औसत चाल से एक क्वेश्चन आया था, तो औसत चाल बराबर होता है आपका कुल तय की गई दूरी बटे कुल समय। नेक्स्ट क्वेश्चन अपवर्तनांक से आया था, डब्ल्यू एन जी मतलब जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक आपको पता करना था, तो जल के सापेक्ष आपको दिया गया था, ये पता करना जल के सापेक्ष आपका कांच का अपवर्तनांक, और दिया गया था हवा के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक और हवा के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक, तो इनको भाग करना था तीन बटे दो बटे चार बटे दो, तो इनको हल करेंगे तो नौ बटे आठ आएगा। इसी प्रकार एक क्वेश्चन आया था शक्ति का, तो शक्ति, शक्ति का जो था वो था विद्युत ऊर्जा बटे समय होता है। यहाँ पे विद्युत ऊर्जा दी गई थी आपको, विद्युत ऊर्जा 2000 दी गई थी और समय दिया गया था 20, तो इसको हल करने पर 100 वाट आ जाएगा। ओजोन परत क्या होती है, तो आपको इस टॉपिक को पढ़ लेना है। ओजोन परत को, ओजोन परत पृथ्वी के चारों ओर एक सुरक्षा मंडल बनाती है जिससे अल्ट्रावायलेट किरणों से पृथ्वी को रक्षा प्रदान करती है। क्लोरीन के बारे में पढ़ लेना है। नाभिकी, नाभिक स्नेही अभिक्रिया आपको पढ़नी है। विटामिन तथा विटामिन के बारे में पढ़ना है। विटामिन सी से स्कर्वी रोग होता है और विटामिन सी संतरा, आंवला इन चीज़ों में पाया जाता है। एक क्वेश्चन आया था नग्नबीजी पौधे। नग्नबीजी पौधे को अनावृत्ति पौधे या पाइन साइकस भी कहते हैं। तो ये इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं, आप इनको देख लीजिए। अभी वीडियो और भी है, बने रहिए हमारे साथ।
मैथ में देखिए A cube minus B cube is equal to आया था तो इसका मान होगा तीन सौ सोलह। ये क्वेश्चन सॉल्व किया गया है, आप इसको देख सकते हैं। गुणनखंड से एक क्वेश्चन आया था मैथ मैथ बीस नंबर की आनी है तो गुणनखंड से एक क्वेश्चन आया था, इस टॉपिक को आपको देखना है। समुच्चय से एक क्वेश्चन आया था, समुच्चय आपको देखना है। और बाह्य कोण, किसी भी बहुभुज बहुभुज का एक बाह्य कोण आपको पता करना है तो बहुभुज की कितनी भुजाएं हैं तीन सौ साठ में उससे भाग दे देते हैं तो आपका आंसर आ जाता है। जैसे यहाँ पे दस भुजाओं वाले बहुभुज कोणों को आपको दस भुजाओं वाले बहुभुज का बाह्य कोण आपको पता करना था तो तीन सौ साठ में दस का भाग दे दिया तो इसका एक कोण आ गया छत्तीस अंश। स्थानीय मान ये तो बहुत ही सरल है, जैसे ये संख्या दी है छप्पन तिरानवे तिरासी, सॉरी सतासी, इसमें नौ का स्थानीय मान तो नौ लिख लेंगे और जिसके बाद जितने अंक बचते हैं उतने जीरो लगा लेंगे। तो नौ के बाद थ्री अंक हैं तो थ्री जीरो लगा लेंगे। और एक क्वेश्चन मैथ में आया था, चतुर्भुज के तीन कोण समान हैं और चौथा कोण पचहत्तर अंश का है, तो इन कोणों के मान बताइए। तो तीनों कोणों समान हैं तो उनको एक्स एक्स मान लेंगे और पचहत्तर, इन सबको जोड़कर एक्स का मान हल करेंगे तो आ जाएगा आपका पचानवे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था समकोण त्रिभुज से। समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय होती है, तो समकोण त्रिभुज से संबंधित <coughs> पाइथागोरस प्रमेय को आप पढ़ लीजिए। एक क्वेश्चन आया था समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, तो इसका सूत्र होता है समचतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर पहल एक बटे दो गुणा पहला विकर्ण गुणा दूसरा विकर्ण। अगर आपको विकर्ण पता है तो विकर्ण वहाँ पे रख के दो का भाग कर लें और गुणा कर लें तो आंसर आ जाता है। एक ही आप सूत्र देख लीजिए, A square plus B square बराबर होता है ए प्लस बी का whole square minus two A B. यहाँ पे ए प्लस बी का मान सात दिया गया था और ए बी बराबर दिया गया था बारह, तो यहाँ पर आपको मान रखना था बस सात का स्क्वायर करना था उनचास और बारह गुणा दो करना था चौबीस, उनचास से चौबीस घटा देने थे तो पच्चीस आंसर आ गया था। एक टॉपिक पढ़ लेंगे, घातों की तुलना करना, भिन्न भी पढ़नी है आपको और परिमेय संख्याएं। तो इन सभी टॉपिक से आपको लगभग एक एक क्वेश्चन मिल जाएगा। कैलेंडर देख लीजिए, प्रतिशत महा महा इम्पोर्टेंट है, इससे भी एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। एक फॉर्मूला ये होता है M one D one upon A one is equal to M two D two upon A two. तो इसमें एम होते हैं मनुष्य, डी होते हैं दिन और ए होता है धन। तो इस सूत्र से अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है कि एक आदमी, दस आदमी कुछ दिनों में इतना पैसा कमाते हैं, बीस आदमी इतने दिनों में इतना कितना पैसा कमाएंगे, इस सूत्र से ये आसानी से सॉल्व हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक पर।
ईवीएस, देखिए ईवीएस और जीएस से क्वेश्चन क्या क्या आने आए थे। यहाँ है पंपास। पंपास क्या है? दक्षिण अमेरिका में घास के मैदान जो होते हैं उसे पंपास बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था गल्फ गल्फ स्ट्रीम से संबंधित। गल्फ स्ट्रीम उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है पूर्वी तट में। कांडला बंदरगाह, ये कांडला बंदरगाह से संबंधित एक क्वेश्चन था, ये कच्छ की खाड़ी में है। कहाँ है? कच्छ की खाड़ी में। अब कांडला बंदरगाह का नया नाम बदलकर दीनदयाल पोर्ट कर दिया गया है। इसके बाद एक क्वेश्चन था ड्रकिन्सबर्ग पर्वत, ये कहाँ है? ये दक्षिण अफ्रीका में है, ठीक है। इसके बाद एक क्वेश्चन था अंतरराष्ट्रीय रिजर्व, अंतरराष्ट्रीय टाइगर दिवस, अंतरराष्ट्रीय टाइगर, टाइगर दिवस 29 जुलाई यानी कि 29 जुलाई को मनाया जाता है। ये भी पिछली परीक्षा में क्वेश्चन था। नेक्स्ट है भूमध्य कर्क मकर तीनों जाती हैं, मतलब भूमध्य रेखा और कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों किस महाद्वीप से जाती हैं? तो तीनों जाती हैं अफ्रीका महाद्वीप से। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी देख लीजिए और इन रेखाओं से संबंधित एक क्वेश्चन आ सकता है, इनको आप रिवाइज कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन एक था प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष, प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था शारदा अधिनियम 1930 बाल विवाह निरोधक से संबंधित है। जो शारदा अधिनियम था 1930 में आया था, ये किससे संबंधित है? बाल विवाह से। अगला क्वेश्चन था भारत की पहली फ्रेंच फैक्ट्री कहाँ थी लगाई गई थी? सूरत में। कब लगाई गई थी? सोलह सौ अड़सठ में। समवर्ती सूची, जो समवर्ती सूची है वो कहाँ से ली गई है? ऑस्ट्रेलियाई संविधान से ली गई है। शिक्षण कौशल, कुछ क्वेश्चन देखते हैं शिक्षण कौशल यहाँ से कौन कौन से टॉपिक पर आए थे। ह्यूरिस्टिक विधि आई थी, ह्यूरिस्टिक विधि आर्मस्ट्रांग की है। भारतीय शिक्षा का शिलालेख जिसे मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है, ये वुड का डिस्पैच था। पंचवदी प्रणाली जे एफ हर्बर्ट की। तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये इम्पोर्टेंट टॉपिक भी है, तो इनको आप प्लीज़ देख लीजिए, इनसे आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है आपकी उनहत्तर हज़ार परीक्षा में। अभी वीडियो के साथ बने रहिए, अभी नेक्स्ट और भी बात करेंगे। निदानात्मक परीक्षण, देखिए निदानात्मक परीक्षण छात्रों की समस्या को जानने के लिए किया जाता है।
रुचियां, मनोवृत्तियों से संबंध, व्यवहार का संवेग पक्ष। तो रुचियों से और मनोवृत्तियों से जो संबंध होता है किसका होता है? व्यवहार का संवेग, संवेगात्मक पक्ष का। तृतीय प्रणाली उपाग, तृतीय प्रणाली है उसको उपागम प्रणाली भी कहते हैं। अधिगम के प्राथमिक सिद्धांत थॉर्नडाइक के थे। अप्रत्यय अवरोधन की समस्या कब आती है? प्रारंभिक स्तर पर आती है। अप्रत्यय और अवरोधन की जो समस्या होती है प्राकृतिक सॉरी प्रारंभिक स्तर पर आती है। प्रयोजना विधि ये किलपैट्रिक की थी। मकतब और मदरसा, इससे संबंधित क्वेश्चन आए थे। तो मकतब में प्रारंभिक शिक्षा दी जाती है और मदरसे में उच्च शिक्षा, और ये दोनों इस्लामी शिक्षा से संबंधित संस्थाएँ हैं। गहने की सोपान की, इसको आप देख लीजिए, ये टॉपिक महत्वपूर्ण है। कोहलबर्ग, कोहलबर्ग का नैतिक विकास का सिद्धांत है, ये भी क्वेश्चन आया था। मौलिकता, नमनीयता, सृजनात्मकता से संबंध है। प्रतिभाशाली बालक कैसे होते हैं? प्रतिभाशाली जो बालक होते हैं उनका अपसारी चिंतन होता है। भारतीय पुनर्वास परिषद किसके लिए है? विकलांग निःशक्त बच्चों के लिए है। जो भारतीय पुनर्वास परिषद है विकलांग बच्चों के लिए है। मंदबुद्धिता, जो मंदबुद्धिता होती है वो मंदबुद्धिता, ये मंदबुद्धिता होती है इक्यासी से नब्बे आईक्यू वालों की। जिनकी बुद्धि लब्धि इक्यासी से नब्बे तक होती है उनको मंदबुद्धि बालक भी बोल सकते हैं। प्रयास, त्रुटि और तत्परता, ये सिद्धांत थॉर्नडाइक के थे। मैस्लो, मैस्लो का मांग का सिद्धांत था। हर्बर्ट रोसा, स्याही का धब्बा परीक्षण इनका है। व्यवहारवादी, व्यवहारवादी कौन है? वाटसन। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक और क्वेश्चन है जो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे। और ये सारी पिछली परीक्षा जो अड़सठ हज़ार शिक्षक भर्ती हुई थी उसमें आए हुए हैं। तो थोड़ा और वीडियो को लंबा करते हैं, अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ देखिए, वरना मत देखिए, ये आपकी इच्छा पर निर्भर करता है। चलिए नेक्स्ट, जीके करंट, जीके और करंट से संबंधित जो क्वेश्चन हैं वो इस प्रकार हैं। एवरेस्ट की बेटी अरुणिमा सिन्हा, भाग्यलक्ष्मी योजना 2017 इसलिए है, गरीब लड़कियों से संबंधित है। अकबरनामा, अकबरनामा किसकी है? अबुल फजल की है। भारत का कला भवन, भारत का कला भवन वाराणसी में है। जलीकट्टू नृत्य, जलीकट्टू, जलीकट्टू तमिलनाडु राज्य से संबंधित है। यहाँ बैलों की दौड़ इसमें होती है। सिराज, सिराज जौनपुर नगर, सिराज किसे कहते हैं? जौनपुर नगर को। नैमिषारण्य यूपी सीतापुर में है। सूर्य मंदिर उड़ीसा के पुरी में है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय पाल वंश के धर्मपाल ने इसका निर्माण कराया था। Paper gold special drawing rights, इसको शॉर्ट में एडीआर भी बोलते हैं। पेपर गोल्ड क्या है? स्पेशल ड्राइंग राइट्स। मंगल ग्रह, मंगल ग्रह लाल ग्रह है। लोकटक झील, लोकटक झील कहाँ है? मणिपुर में है। पहली रक्षा मंत्री महिला निर्मला सीतारमण। पहली रक्षा मंत्री महिला भारत की कौन है? निर्मला सीतारमण। 2017 का इंदिरा गांधी पुरस्कार डॉक्टर मनमोहन सिंह को मिला। नौसेना पहली महिला पायलट, नौसेना में पहली महिला पायलट शुभांगी स्वरूप। इक्कीसवें चुनाव आयुक्त, जो इक्कीसवें चुनाव आयुक्त हैं वो हैं अचल कुमार ज्योति। संयुक्त राष्ट्र संघ के नौवें महासचिव एंटोनियो गुटेरस। व्यास सम्मान 2017 ममता कालिया को। विश्व शौचालय दिवस 19 नवंबर को मनाया जाता है। भारत में चीनी उत्पादन में सबसे आगे राज्य यूपी। डूरंड कप फुटबॉल से संबंधित है। विश्व मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। गीतांजलि रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित है, इसके लिए उनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था। तो आप लोगों ने हमारा वीडियो पूरा देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।